नवरात्रि की पूजा में क्या नहीं करना चाहिए? धर्म, अर्थ, काम और मोक्ष देती है नवरात्रि। चैत्र नवरात्रि 2 अप्रैल से 10 अप्रैल तक रहेंगे। व्रत का पारण 11 अप्रैल को है। नवरात्रि का मतलब है धर्म, अर्थ, काम और मोक्ष की प्राप्ति के लिए माँ दुर्गा के नौ रूपों की साधना करते हुए रात्रि जागरण करना। माँ दुर्गा की पूजा करते समय इन बातों का ध्यान ज़रूर रखें। लाल या सफ़ेद ऊनी आसन पर बैठकर ही पूजा करें। घर में दुर्गा की तीन प्रतिमा नहीं होनी चाहिए। साथ ही दुर्गा पूजन में दुर्वा जो गणेश जी को प्रिय है, तुलसी और आंवला जो भगवान विष्णु को प्रिय है, उसका उपयोग नहीं होना चाहिए। माता को फूलों में केवल लाल सुगंधित पुष्प ही जो माँ को सर्वाधिक प्रिय हैं अर्पित करें। माँ दुर्गा को आक और मदार के फूल भी ना चढ़ाएँ। वेला, केवड़ा, चमेली, कदम, केसर, सफ़ेद कमल, पलाश, अशोक, तगर, चंपा, मौलसरी, कनेर आदि का पुष्प माँ दुर्गा पर चढ़ा सकते हैं। इस बात का भी ध्यान रखना चाहिए कि माँ दुर्गा की पूजा उपासना करते समय गीले कपड़े में होने पर बिल्कुल भी न करें, गीले कपड़े पहनकर पूजा नहीं करें। देवी के मंदिर को केवल एक बार ही परिक्रमा करना चाहिए। माँ भगवती को अर्चना प्रिय है और भक्त उनसे हर प्रकार की सुरक्षा की याचना कर सकते हैं। जो लोग न्यायकारक ग्रह शनि की साढ़े साती यानी कि धनु, मकुर, मकर, कुंभ राशि वाले और शनि की ढैया, मिथुन और तुला राशि वाले अगर परेशान हैं और आर्थिक और मानसिक संकटों से तनावग्रस्त हैं तो ये नवरात्रों में विशेष पूजा अर्चना के द्वारा संकटों से मुक्ति प्राप्त कर सकते हैं। अगर आपका जन्म वृष, मिथुन, कन्या, तुला, मकर, कुंभ और मीन है तो आदि शक्ति की पूजा अर्चना विशेष फल प्रदान करेगी। दुर्गा सप्तशती जिसके माध्यम से मनुष्य चारों पुरुषार्थों को प्राप्त कर सकता है, में दुर्गा सप्तशती में ये मंत्रों का वर्णन है। बस जरूरत है शुद्ध भावना और सार्थक कामना की, जिसमें आपको मंत्र पाठ का पूरा लाभ मिले। अगर आप सभी नौ दिन व्रत नहीं कर सकते तो एक, तीन, पाँच, सात की संख्या में व्रत को जरूर करें। गणेश पूजन के बाद नवरात्रि में माँ काली, माँ लक्ष्मी और माँ सरस्वती की आराधना होती है, इसलिए तीन दिन तो अवश्य ही व्रत रखना चाहिए। इसके अलावा नवरात्रि में कुल देव कुल देवी और कुल देवता की पूजा करना भी आवश्यक होता है। तो बोलिए जय माता दी, जय माता दी।